नमस्कार to all, this is chef Gagan और आज हम बनाने जा रहे हैं pancakes, Eggless pancakes. बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। इस रेसिपी से आप Waffles भी बना सकते हैं। ये रहे हमारे इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले हमने एक छन्नी के अंदर दो बाउल रिफाइंड फ्लोर डाला। उसके अंदर हम लोग डालेंगे शुगर। दो टेबलस्पून पाउडर की हुई शुगर डाल दी है हमने। इसमें एक पिंच सॉल्ट डालना है क्योंकि जो बटर मैं यूज़ करूँगा वो अनसॉल्टेड होगा। अब इसमें डाला है एक स्पून बेकिंग पाउडर। ऐसे छानने का मतलब ये होता है कि सारे के सारे जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो आपस में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाते हैं। शुगर और सॉल्ट दोनों का ही अपना अपना एक काम होता है। शुगर जो है वो ईस्ट की पावर या बेकिंग पाउडर की पावर को बढ़ाता है, फर्मेंटेशन में हेल्प करता है, और जो नमक होता है वो फर्मेंटेशन को कंट्रोल करता है। ये हमारा जो सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिल के हैं, इसके अंदर हमने डाला है मेल्टेड बटर। तो मेल्टेड बटर को आराम से अच्छे तरीके से हम लोग मिक्स करेंगे। अब हम बनाएंगे एक free flowing batter. Free flowing batter जो आराम से थिक हो और लेकिन आराम से जो गिर सकता हो उसको फ्री फ्लोइंग बोलते हैं। तो ये देखिए हम लोग इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। एक गाढ़ा मिक्सचर रेडी हो गया है। इसमें थोड़ा सा दूध और जाएगा। हमारा एक स्मूथ बैटर रेडी होना चाहिए, कंसिस्टेंसी उसकी थिक होनी चाहिए। बिल्कुल ही सही कंसिस्टेंसी वाला बैटर रेडी हो गया है। इसको 10 से 15 मिनट तक आप रेस्ट ज़रूर दीजिए। अब इसके बाद हम लोग pancake बनाने शुरू करेंगे। पहले हमने जो तवे के ऊपर थोड़ा सा बटर लगा दिया है। अब हम डालेंगे एक लैडल pancake बैटर की। ये जो pancake बैटर के ऊपर बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब है आपका जो बैटर है वो अच्छे तरीके से फर्मेंट हो चुका है। ये हमने pancake को पलट दिया है। दोनों साइड से हमारा pancake अच्छे तरीके से पक गया है। बहुत ही प्यारा कलर आया है। इसके ऊपर हम लोग डालेंगे कैस्टर शुगर या आइसिंग शुगर, क्योंकि इसके अंदर शुगर थोड़ी सी कम होती है। अब हम इसमें इसके ऊपर डालेंगे हनी। ये ऑथेंटिकली हनी के साथ या मेपल सिरप के साथ सर्व होता है। चॉकलेट सॉस भी यूज़ हो सकती है, तो मैंने ये चॉकलेट सॉस डाली है। चॉकलेट सॉस के साथ बहुत ही अच्छे जाते हैं, जस्ट ट्राई कीजिए। इसके साथ फ्रूट कॉम्पोट भी सर्व कर सकते हैं। ये हमारे pancakes रेडी हैं। इसी बैटर से मैंने Waffles भी रेडी किए थे। ये देखिए Waffles, अगर वॉफल मशीन है तो Waffles भी रेडी कर सकते हैं सेम रेसिपी के साथ, बहुत ही अच्छे बनते हैं। Thank you so much for watching. See you again with another recipe. Bye bye.